स्टूडेंट्स, मैं Ashish Sir, मेरे youtube channel ASC faculty में आपका स्वागत है स्टूडेंट। जैसा कि आपको थंबनेल में दिख रहा है स्टूडेंट कि आज के हमारे वीडियो का topic है Factorise 2x² + 7x + 3। तो इस इक्वेशन को जब Factorise करेंगे स्टूडेंट तो कैसे मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से हम ब्रेक करके कॉमन फैक्टर निकालते हैं, चलिए देखते हैं स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर हमारी इक्वेशन है 2x² + 7x + 3। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हम इसमें मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे, यानी मिडिल में जो हमारा सेवन एक्स है इसको ब्रेक करेंगे। तो कैसे ब्रेक करते हैं स्टूडेंट, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर सेवन एक्स को जब ब्रेक करेंगे तो हमें ऐसे कॉमन फैक्टर चाहिए जो आगे और पीछे दोनों से कॉमन निकल जाए। तो सेवन एक्स की बात करें तो सेवन एक्स को ब्रेक करेंगे तो यहाँ पर हम एक्स और मतलब वन और सिक्स ले सकते हैं, क्योंकि वन और सिक्स दोनों का एडिशन हमारा कितना बनता है, सेवन बनता है स्टूडेंट। तो सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, कॉमन फैक्टर ले लेते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर आ जाएगा कितना, सिक्स एक्स प्लस पीछे कितना है वन एक्स प्लस थ्री। अब इनमें से कॉमन फैक्टर निकालेंगे स्टूडेंट्स, आगे वाले दोनों टर्म में से और पीछे वाले दोनों टर्म में से। ऐसे फैक्टर निकलने चाहिए जो कॉमन हो, दोनों में सेम आ रहे हो। तो दोनों में से अगर देखें टू और सिक्स की बात करें तो दोनों ही किसके टेबल में आते हैं, टू के टेबल में। टू निकाल लिया बाहर कॉमन, साथ में क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, ब्रैकेट के अंदर रहेगा हमारा x plus three, x plus three. अगर इधर से बात करें पीछे वाले दोनों टर्म में से तो इनमें कॉमन कुछ नहीं निकल रहे हैं, यानी क्या मान लेंगे वन, ब्रैकेट के अंदर हो जाएगा हमारा x plus three, x plus three. अब एक्स प्लस थ्री इधर भी आ रहा है स्टूडेंट्स, आगे भी और पीछे भी एक्स प्लस थ्री आ रहा है, तो दोनों कॉमन टर्म में से एक ले लेंगे, यानी क्या हो जाएगा एक्स प्लस थ्री आ जाएगा आगे, बचा हुआ टर्म हम पीछे लिख लेंगे, यानी टू एक्स और यहाँ पर ये वन बचा है तो टू एक्स प्लस वन कहाँ लिख लेंगे, पीछे लिख लेंगे। ये इसका स्टूडेंट्स आंसर हो गया। आई होप आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा स्टूडेंट्स, अच्छे समझ में आया होगा Factorise 2x² + 7x + 3 कैसे फैक्टर निकालते हैं। और आपने अगर मेरे प्रीवियस वीडियो नहीं देखे स्टूडेंट तो वो भी देख लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले वीडियोस के notification आपको मिलते रहें और इसी तरीके के topic आपके लिए लाता रहूँ स्टूडेंट्स। Thank you.